कहते हैं कि किसी कैदी को भी फांसी देने से पहले उसके सेहत का पूरा चेकअप किया जाता है, दवा दी जाती है, फिर फांसी दी जाती है। और हम तो फिर शांतिपूर्ण पद यात्रा पे हैं। पिछले 11 दिनों में बार बार मांगने पर भी यूटी लद्दाख ने हमें कोई हेल्थ चेकअप का, एम्बुलेंस का, डॉक्टर का सहूलियत नहीं दिया। हालांकि बड़े बूढ़े औरतें हैं यहाँ, और एक बार तो रात को किसी को वापस Leh इमरजेंसी में ले जाना पड़ा, मगर हालत ऐसी नहीं थी कि हमारे पास कोई मेडिकल सपोर्ट हो। मगर आज बहुत खुशी है कि जैसे ही हम हिमाचल प्रदेश में आए हैं, यहाँ पर सिक्योरिटी ऑफिसर्स हमारे स्वागत के लिए आए और एम्बुलेंस और डॉक्टर आए, जिन्हें हमारे सारे यात्री अपने सेहत का चेकअप करा रहे हैं। तो ये सोचने की बात है कि पिछले 11 दिनों में ऐसा क्यों नहीं हुआ और आज क्यों हो रहा है, जबकि हम पड़ोसी स्टेट में हैं, राज्य में हैं, अपने राज्य से निकल कर। तो आज मैं भी अपना हेल्थ चेकअप करा रहा हूँ। ये नसीब हुआ 12 दिन के बाद लद्दाख यूटी से निकलने के बाद हिमाचल प्रदेश में। ये अपने आप में सोचने की बात है कि यूटी लद्दाख को क्यों फिक्र नहीं है अपने नागरिकों के स्वास्थ्य का, जबकि हमने इतना खुशी मनाया 5 साल पहले यूटी मिलने पर। आप सबको मैं सोचने पे लिए छोड़ देता हूँ।